सब्सक्राइब नाओ एंड प्रेस तब बेल आइकेन नेवर मिस अपडेट गंटे से वो पढ़ा ही नहीं कर रहा बलकि वो कुछ ना कुछ सोचे जा रहा है कोई अंती नहीं आ रहा सोचने का सोचने से रुकी नहीं रहा ऐसे सोचे जा रहा जैसे उसने सोच नाम के प्लेनेट के टूर का फुल टिकेट ले रखा जब भी कोई काम करने जाता है फिर से उसके दिमाग में वही सोच घुसी रहती है जब कोई डिसीजन लेना चाहता है तब भी इतनी बार सोचता है कि डिसीजन ही नहीं ले पाता सोच सोच के पूरे थोड़ प्रोसेस को लखवा हो गया पास्ट में पेंडूलम की तरह जूल रहे हो मैं ऐसा कर सकता था उसको ऐसा नहीं करना चीए था मेरे साथ ये हो सकता था वो हो सकता था होना चीए था हो सकता था क्यों नहीं हुआ पास्ट नहीं तो फ्यूचर में जूलते रहेंगे क्या होगा कैसे होगा नहीं कर पाया तो और तो और अगर कोई घर पर रात को आने में थोड़ा लेट हो गया तो सोच सोच के गला सुखा जा रहा है कि कई वो फिल्मों की तरह दिया बुजने वाला सीन तो नहीं होने वाला देखो भाई बनना था आपको वोरियर और बन गए वरियर चीता बनना था चिंता करकर के बरबाद हो गए आज हम इसी जरूरत से ज़्यादा सोचने वाली भूरी आदत का इलाज करेंगे श्री भागवत गीता में अरजुन बोले क्रिश्न से कि है क्रिश्न इस मन को रोकना तो असंभव हो है क्योंकि ये मन बहुत चंचल है कभी हाँ तो कभी वहाँ और जब मेरे जैसा अरजुन इसको कंट्रोल नहीं कर पा रहा तो एक आम आदमी कैसे इसको कंट्रोल कर पाएगा श्री कृष्न बोले कि हाँ अरजुन तुम बोल तो सही रहो पर ऐसा नहीं है कि सोच को वश्मे करने का कोई उपाई ही नहीं है अर्जुन ने पूछा क्या? श्री कृष्न बोले अभ्यास, प्रेक्टिस प्रेक्टिस करके कोई भी इंसान, कोई भी इंसान अपने मन का मालिक बन सकता है अपने विचारों को जीत सकता है और वो जो सोचना चाहे, सोच सकता है और जो करना चाहे, वो भी कर सकता है अब ये अभ्यास क्या है यहाँ पर, क्या प्रेक्टिस करें हम ओवर्थिंकिंग से बचने के लिए अब काम की बास शुरू होती है, ध्यान से समझे इस वीडियो को लाश्ट तक और अगर आप इसको लाश्ट तक देख पाए, तो समझ जाना आपको अपने विचारों पर कंट्रोल है बहुत सारे लोग होंगे जो इस वीडियो को लाश्ट तक देख भी नहीं पाएंगे क्योंकि वीचारों पर कंट्रोल ही नहीं है और मैं ध्यान से समझने के लिए इसरे बोल रहा हूँ आपको क्योंकि ओवर्थिंकिंग का जो टोपिक है ना ये बात है यह ऐसी कि इसको बहुत बारीकी से समझना पड़ेगा देखो होता क्या है जब जब आप ओवर्थिंकिंग करते हो तो आप अपने प्रेजेंट से निकल कर यानि कि जो काम आप उस टाइम पर कर रहे हो उससे निकल कर आइदर आप पास्ट में चले जा रहे हो या फिर आप फ्यूचर में चले जा रहे हो अपने विचारों को वर्तमान में पकड़ के रखना ही सबसे बड़ा सबूत है कि आपका अपनी थोट्स पर कंट्रोल है और आप उस टाइम अपने काम में पूरा ध्यान लगा पाते हो जब जब आप पास्ट के बारे में सोचते हो तो आपके मन में सबसे पहले ही आता है कि ऐसा होता तो वैसा होता वैसा होता देखो मेरे भाई पास्ट को आप चेंज नहीं कर सकते हैं लेकिन उससे आपको जो मैसेज मिला है उससे आपको जो सीखने को मिला है उस सीख को आप अ सोचो कि जो भी हुआ उससे मुझे क्या मिला अगर मेरा कुछ नुकसान भी हुआ तो भी मुझे वहां से कुछ ना कुछ जरूर मिलता है और वो कुछ ना कुछ क्या होता है सीख लेसन और जैसे ही आप अपने आपको ये रियलाइज करवाओगे कि पास्ट होता ही सीखने के पास्ट ना कमी निकालने के लिए होता है ना दोस्ट देने के लिए होता है केवल सीखने के लिए होता है उसी वक्त आप अपने आपको पास्ट से मुक्त कर लोगे जब जब आपको पास्ट का विचार है तो केवल यह सोचो कि जो होना था वो हो गया अब उस पास्ट से एक म लीजिए कि अभी अभी इस मोमेंट में मैं जो काम कर रहा हूँ उस पे ही मेरा future depend करता है future के बारे में सोचने से future नहीं बदलेगा past की सीख लेकर वर्तमान को बहतर बनाने से future बदलेगा तो आप ने अपने आपको past और future दोनों से free कर लिया ये basic फंडा हो गया overthinking से बचने का now apart from this आपको अकर बार-बार कोई थोट परेशान कर रही है tension हो रही है तो अपने लिए manually दूसरे distraction create कीजिए for example जब आपने track कर लिया कि आप past और future में जूल रहे हो तो आपके पास में ऐसी कोई hobby होनी चीए जिसमें आप उस अपना time लगा सको मानलो walking करने चले गए थोड़ी देर बाहर आप जो भी काम कर रहे हो केवल उस काम को enjoy करना सीखो बहुत से लोग हैं जो खाना खाते रहेंगे और कुछ सोचते रहेंगे चाय पीते रहेंगे और कुछ negative सोचते रहेंगे वो भूली जाते हैं कि भाई चाय देगो कितनी अच्छी बनी है खाना कितना अच्छा बना है मौसम कितना अच्छा है वो जिन्दा है स्वस्थ है घर पे सब ठीक है उनके वो life में अच्छा फरपॉन हम सांस ले पाते हैं इसलिए लंबी सांस लो और बोलो कि जो मुझे चाहिए इस life में इस वक्त अपने काम पर ध्यान देने के लिए overthinking से बचने के लिए वो सब है मेरे पास ना मेरे पास किसी चीज की कमी है और ना कोई ऐसी चीज है जिसकी कमी हो और में हासिल ना कर सूँ तो ऐसा सोचोगे तो आप अपने आपको हर तरह की चिंता से पास्ट से फ्यूचर से मुप्त कर लिए दो विच इस अनोदर वे टो एंजोई दे प्रजेंट एंड स्टोप ओर थिंकिंगिंग आपकी लाइप में अभी अगर कोई प्रॉब्लम आ रही है जिसकी वज़े से आप सोच-सोच के परिशान हो रहे हो तो आपका टार्गेट ये होना चीए कि आप उनके सॉलुशन के बारे में सोचो ना की प्रॉब्लम के बारे में अगर मालो आपकी सिष्टर जोब करती है और उसकी शाम को पांच बिज़े छुटी हो जाती है और रात के दस बजगे अभी तक वो घर नहीं आई तो क्या आप बेट के केवल चिंता करोगे या फिर उनके ओफिस में कॉल करोगे कहीं से पता लगाओगे किसी और की हल्प लोगे यानि कि every time, every moment you have two choices either you think about problem और you think about its solution हर time, हर घड़ी आपके पास दो option होते हैं आप या तो problem के बारे में सोचते रहें या फिर solution के बारे में सोचे सोचना ही तो है किसी एक के बारे में आपको सोचना ही है living in the present moment without getting into any worry is the key to learning how to stop or think आपको अपनी life का charge खुद रेना पड़ेगा अगर आप उस जगह पे नहीं हो अपनी life में जहां पे आज आज आपको होना चीए तो इसमें अब भी देरी नहीं हुए आप उस चीज को तो नहीं लेकिन उससे बहतर चीज को जरूर अचीव कर सकते हो और जब आप अपने आपको convince कर लेते हो motivate कर लेते हो कि you deserve better आप उससे बहतर deserve करते हो तब आप अपने आप में confidence और concentration develop करते हो और आप में कोई कमी भी रह जाती है और में भी कोई कमी रह जाती है जिसकी वज़े से आप उस बात को भूलने ही पा रहे हो तो एक चीज याद करो कि इस दुनिया में कोई भी बंदा परफेक्ट नहीं है एक कहानी है सच है कि जोटा मुझे नहीं पता भगवान ने समझाया कि देखो ऐसा इंसान तो होई नहीं सकता इंसान मैंने बनाया ना मुझे पता है ऐसा इंसान होई नहीं सकता दूसरा वर्दान मांग लो बोला नहीं मुझे तो ऐसा पती ही चीए जिसमें मेरे ये पांचों गुण हो भगवान ने बोला ऐसा possible तो नहीं है बट मैं कर दूँगा मैंने ततास तू हुआ क्या अगले जनम में द्रोपती को पांच पती मिल गए तो जब भगवान खुद बोल रहे हैं कि कोई भी perfect नहीं है उन्होंने ऐसा इंसान बनाया ही नहीं है जो हर काम में, हर फिल्ड में, हर quality में सबसे अच्छा हो, सबसे best हो ऐसा हो ही नहीं सकता कि कोई फिल्मों में ओसकर लेने वाला swimming में भी international gold medal ला रहा है, मेरा थन में भी gold medal ला रहा है राष्टपती भी बन गया हो, उससे सब इंसान खुश भी है किसी को उससे सिकायत भी नहीं है दुनिया का सबसे बड़ा इस्ट्रोनोट भी वही है वो ब्रहस्पती घ्रह पे भी जा सकता है जिसको दुनिया की सारी किताबे दिमाग से याद है नो यार, नेवर उपर वाले ने ऐसा इंसान बनाया ही नहीं है कोई ना कोई कमी किसी में जरूर होती है इसलिए अगर आप इसलिए ओर थिंकिंग कर रहे हो कि आप में कोई कमी है या आगले बंदे में कोई कमी है और उससे आपको फर्क पड़ रहा है तो सोचिए कि इस नेचुरल अगर उसमें कोई कमी है तो अच्छाई भी जरूर है आपने जो focus डाल रखा है जो आपकी focus light है उसका focus negative चीजों से हटा के उसकी positive चीजों पे डालो अपनी positive चीजों पे डालो और जैसा कि भगवान श्रीकिशन ने अर्जुन को कहा था कि अपने विचारों को control करना मुश्किल तो है लेकिन impossible नहीं है और इसका तरीका यही है कि अभ्यास करते रहें किस चीज का अभ्यास past और future की thoughts से आजाद होकर present के काम पर focus करना और आप पूरा focus हिस पे लगाएं मैं आपको एक personal advice देना चाहता हूँ आप अपना पूरा focus हिस पे लगाएं कि आप दुनिया में देश का नाम कैसे कर सकते है I hope कि आपके लिए ये वीडियो useful रहा होगा अपना ख्याल रखिए और आगे बढ़ते रहें जैहिंद वंदे मातरम